आज के इस वीडियो लेक्चर में वृत्त, वृत्त का केंद्र, परिधि, trijya, vyas, jiva, chap, trijykhand, vritkhand एकदम सरल भाषा में समझेंगे। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। वृत्त, circle, सिक्का, घड़ी, साइकिल का चक्का, चूड़िया, ये कैसा दिखता है? जाहिर सी बात है गोल दिखता है। तो गोल आकृति को ही हम गणितीय भाषा में वृत्त कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर गोल आपको दिख रहा है, सिक्का, घड़ी, साइकिल का चक्का यानी रिंग यहाँ पर दिख रहा है आपको। ये सब कैसा है? गोल है। तो इसी को हम क्या बोलेंगे? वृत्त बोलेंगे। ठीक है, बिंदुओं की सहायता से बना एक गोल आकृति वृत्त कहलाता है। ध्यान दीजिएगा, जब छोटे-छोटे बिंदु जब मिलते हैं तो एक वृत्त बनता है। ठीक है, तो बिंदुओं की सहायता से बना गोल आकृति वृत्त कहलाता है। ठीक है, आप अपने तरीकों से परिभाषित कर सकते हैं। वृत्त का केंद्र, सेंटर ऑफ circle, वृत्त के बीचों बीच के बिंदु को केंद्र कहते हैं। ये वृत्त आपको दिख रहा है और इसके बीचों बीच जो बिंदु है इसी को बोलते हैं हम केंद्र। ठीक है, सिंपल है। परिधि, सरकमफ्रेंस, आप इसे सर्क्यूमफ्रेंस भी बोल सकते हैं। ठीक है, वृत्त के घुमावदार रेखा को परिधि कहते हैं। ये जो आप देख पा रहे हैं, ये गोले गोले जो भी है, ये आवरण को हम क्या बोलते हैं? परिधि बोलते हैं। ठीक है, trijya, रेडियस, वृत्त के केंद्र से, वृत्त के केंद्र यहाँ है और फिर परिधि के यहाँ पर ये परिधि है और किसी भी बिंदु, तो आपको मालूम है कि वृत्त बिंदुओं से मिलकर बना है, बहुत सारे बिंदुओं से, अनंत बिंदुओं से मिलकर बना है, तो कोई बिंदु तक खींच लीजिए, कहीं भी आप खींच लीजिए। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ खींच लीजिए, चाहे यहाँ खींचिए, चाहे यहाँ खींचिए, कहीं भी खींचिए। तो ये जो रेखाखंड होगा, इस रेखाखंड को हम क्या बोलेंगे? trijya बोलेंगे। ठीक है, इधर भी खींचिए, इसको भी क्या बोलेंगे? trijya बोलेंगे। ठीक है, इधर भी खींचिए, इसको भी trijya बोलेंगे। ठीक है, vyas, डायमीटर, वृत्त का vyas वह रेखाखंड है जो वृत्त के केंद्र से, यहाँ पर वृत्त के केंद्र है और केंद्र से गुजरे, यहाँ से गुजर रहा है तो केंद्र से होते हुए गुजर रहा है और उसके दोनों सिरे, इसके एक सिरा इधर है और दूसरा सिरा इधर है, और ये टच कहाँ है? परिधि पर हो, तो ये यहाँ भी परिधि है, यहाँ भी परिधि है, तो एक सिरा इधर टच है और दूसरा सिरा इधर, और साथ में बिंदु पर टच है। तो यहाँ पर ये जो हुआ रेखाखंड, इसको हम क्या बोलेंगे? vyas बोलेंगे। ठीक है, काफ़ी सिंपल है। jiva, कोड, वृत्त की परिधि पर स्थित किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को उस वृत्त की जीवा कहलाती है। ध्यान दीजिए, वृत्त की परिधि पर स्थित किन्हीं दो बिंदुओं, तो कोई एक बिंदु यहाँ ले लीजिए, दूसरा बिंदु यहाँ ले लीजिए, और दो बिंदुओं को मिलाने वाली ये जो रेखाखंड है इसी को बोलते हम जीवा, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा, वृत्त का प्रत्येक व्यास, वृत्त का प्रत्येक व्यास एक जीवा है, परंतु प्रत्येक जीवा व्यास नहीं, ठीक है, याद रखिएगा। चाप आग परिधि पर खींचा गया रेखा चाप कहलाता है। ये परिधि है और इस पर खींचा गया रेखा, तो यहाँ से यहाँ हम एक रेखा खींचें तो ये एक ये क्या हो गया, चाप हो गया, ठीक है। और हम यहाँ से यहाँ अगर एक रेखा खींचे तो ये भी एक क्या हो गया, चाप हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ से यहाँ भी हम खींचे तो एक ये क्या हो गया, चाप हो गया, ठीक है। और यहाँ से यहाँ भी एक चाप हो गया, यहाँ से यहाँ एक क्या हो गया, चाप हो गया। ये हो गया बड़ा चाप और ये हो गया छोटा चाप, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। त्रिज्यखंड सेक्टर, दो त्रिज्या और चाप से मिलकर, ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पर एक केंद्र है, एक वृत्त में एक ही केंद्र होता है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ से दो त्रिज्या, आप कहीं पर भी ले लीजिए, एक त्रिज्या इधर ले लीजिए और एक त्रिज्या इधर ले लीजिए, और साथ ही चाप, इधर से एक चाप ले लीजिए, और ये जो क्षेत्र हुआ ना, इसी क्षेत्र को हम क्या बोलेंगे, त्रिज्यखंड, ठीक है। और इधर भी देखिए, ये भी क्षेत्र क्या कहलाएगा, त्रिज्यखंड। जैसे यहाँ समझिए और बढ़िया से, यहाँ हो गया बिंदु, केंद्र हो गया, और यहाँ से यहाँ ले लीजिए एक त्रिज्या और दूसरा त्रिज्या इधर, और साथ में इधर से चाप, तो ये जगह क्या हो गया, त्रिज्यखंड। और यहाँ भी ध्यान दीजिए, तो इधर भी देखिए, यहाँ से यहाँ एक चाप हो गया, तो ये भी एक क्या हो गया, त्रिज्यखंड। बस शर्त इतना है कि इधर वाला बड़ा हो गया तो ये इसको बोलेंगे दीर्घ त्रिज्यखंड और इसको बोलेंगे लघु त्रिज्यखंड, यानी बड़ा त्रिज्यखंड और इसको छोटा त्रिज्यखंड, ठीक है। तो हमने यहाँ पर देखिए लिख भी रखा है, इधर से एक त्रिज्या और इधर से एक त्रिज्या और इधर से एक चाप, और ये खाली जगह क्या है, त्रिज्यखंड, ठीक है। वृत्तखंड सेगमेंट, वृत्त का जीवा और चाप से मिलकर बना क्षेत्र वृत्तखंड कहलाता है। ध्यान दीजिए, वृत्त का जीवा, तो वृत्त का जीवा है, यहाँ से लेकर एक जीवा है, एक जीवा इधर हो गया और इधर यहाँ से चाप हो गया।
तो चाप हो गया। तो ये जो खाली जगह ये क्या है, vritkhand है। vritkhand कहने का मतलब वृत्त का टुकड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, एक नया वृत्त हम बनाए और यहाँ से यहाँ आप मिला लीजिए और यहाँ से यहाँ एक क्या हो गया, चाप हो गया। तो ये भी एक क्या हो गया, vritkhand, ठीक है। तो I hope इस video में जो कुछ भी बताया हूँ आसानी से समझ आ गई होगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नए दिन नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम।